टिकेट अल्बम परिचय प्रस्तुपाठ टिकेट अल्बम हमारे पाठे बुस्तक वसन से ली गई है और उसकी लेखक सुन्दरा रामा स्वामी है बच्चों आपने कभी किसी चीज के बिना पूछे उससे ली है कभी किसी से इंशा हुई है आओ आज कुछ ऐसी ही कहानी सुनते है अब राजप्पा को कोई नहीं पूछता आजकल सबकी सब नागराजन को घेरे रहती नागराजन घमंडी हो गया है राजप्पा सारी लड़कों में कहता भिरता पर लड़की भला कहां उसकी बात पर ध्यान देती नागराजन के मामा जी ने सिंगापूर से एक अलबम भिजवाया था वह लड़कों को दिखाया करता सुभा पहली घंटी के बजनी तक सब ही लड़की नागराजन को घेर कर अलबम देखा करती आधी चुटी के वक भी उसके आसपास लड़कों का जमघर लगा रहता कई लोग टोलियों में उसके घर तक हुआए नागराजन शांती पूरवक सब ही को अपना अलबम दिखाता पर किसी को हाथ नहीं लगाने देता अलबम को गोद में रख लेता और एक-एक पन्ना पलटता लड़के बस देख कर खुश होते और तो और कक्षा की लड़कियां भी उस अलबम को देखने के लिए उच सुख थी पारवती लड़कियों की अगवा बने और अलबम मांगने आई लड़कियों में वही तेज तर्रार मानी जाती थी नाक राजन ने कवर चड़ा कर अलबम उसे दिया शान तक लड़कियां अलबम देखती रहें फिर उसे वापस कर दिया अब राजप्पा के अलबम को कोई पूछने वाला नहीं था वागई उसकी शान अब घट गई थी राजप्पा के अलबम की लड़कों में काफी तारीफ रही थी बधुमक्खी की तरहां उसने एक-एक करके टिकेट जमा की थे उसे तो बस एक यही धुन सवार थी सुभा आट बजी वो घर से निकल पड़ता टिकेट जमा करने वाले सारे लड़कों की चकर लगाता दो अस्ट्रेलिया की टिक्टों की बद्रे एक फिनलांड का टिकेट लेता दो पाकस्तान की बद्रे एक भूसका बस शाम जैसे ही घर लोटता बसता कोने में बटक कर अम्मा से चबेना लेकर निकर की चेब में भर लेता और खड़े-खड़े कॉफी पी कर निकल जाता चार मील दूर अपने दोस्त के घर से कनाडा के टिकेट लेने पक दंडियों में होकर भागता स्कोल भर में उसका अलबम सबसे बड़ा था सरपंच के लड़के ने उसके अलबम को 25 रुपे में खरीदना चाहा था पर राजप्पा नहीं माना गमंदी कहीं का राजप्पा बड़बड़ाया था फिर उसने तीखा जवाब दिया था तुम्हारे घर में जो प्यारी बच्ची है ना उसे दे दो ना 30 रुपाई में सारे लड़की तहा के मार करहस पड़े थे पर अब कोई उसके अलबम की बात तक नहीं करता और तो और अब सब उसके अलबम की तुल्मा नाग राजप्पा का अलबम पिसर्टी है पर राजप्पा ने नाग राजप्पा के अलबम को देखने की इच्छा कभी नहीं प्रकट की लेकिन जब दूसरे लड़के उसे देख रहे होते हैं तो वह नीची आँखों से देख लेता सच मुच नाग राजप्पा के पास जितने टिकर थे उतने नाग राजप्पा के अलबम में नहीं थे पर खुद उसका अलबम ही कितना प्यारा था उसे छू लेना ही कोई बड़ी बात थी इस तरह का अलबम यहाँ थोड़ी मिलेगा अल्बम की पहले प्रिष्ट पर मोती जैस्ते अक्षिरों में उसके मामा ने लिख भीजा था एम नागराजन इस अल्बम को चुराने वाला पेशर्म है उपर लिखे नाम को कभी देखा है यह अल्बम मेरा है जब तक घास हरी है और कमल लाल सूरच जब तक पूर्फ से उगे और पस्चिम मिझे पे उस अनन्ट काल तक के लिए यह अल्बम मेरा है और रहेगा लड़कों ने इससे अपने अल्बम में उतार लिया लड़कियों ने जट कापियां और किताबों में टीप लिया तुम लोग यहां नकल क्यों करते हो नकल जी कहीं के राजिपा ने लड़कों को गुड़की दी जट चुट रहे पर क्रिश्णन से नहीं रहा गया जा जा जलता है इरशालू कहीं का मैं काही को जलू जले तेरा खांदान मेरा एल्बम उसके एल्बम से कहीं बढ़ा है राजिपानी शान बगारी अरे उसकी पास जो टिक्टे है वह है कहीं तेरे पास सब क्यों बस एक इंडोनेशा का टिकेट दिखा दो अरे पानी भरोगी हाँ खृष्णन नी चीड़ा पर मेरे पास जो टिकेटे वह कहा है उसके पास राजपा ने फिर ललकारा उसके पास जो टिकेटे बही दिखा दो खृष्णन भी कम नहीं था ठीक है दस रुपी की शर्ट मेरे वाले टिकेट दिखा दो तुम्हारा अल्बम कूड़ा है विश्णन चीखा हाँ हाँ कूड़ा लड़के जैसे कूरस गाने लगे राजपा को लगा अपने अल्बम के बारे में बाले करना फाल्त है उसमें कितनी महनत और लगन से टिकेट पटो रहे है सिंगापूर से आये इस एक पार्स दिल ने नाग राजण को एक ही दिन में मशूर कर दिया पर दोनों में कितना अंतर है ये लड़के क्या समझेंगे राजपा मन ही मन उड़ रहा था स्कूल जाना अब खलने लगा था और लड़कों के सामने जाने में शर्माने लगी आंतर पर शरीवार और रविवार को तिकेट की खोच में लगा रहता परन्तो अब घर घुसा हो गया था दिन में कई बार अल्बम को पलटता रहता रास को लेट जाता सहसा जाने क्या सोच कर उड़ता ट्रंक खोल कर अल्बम निकालता और एक बार पूरा देख जाता उसे अल्बम सी चिड़ होने लगी थे उसे लगा अल्बम वाकई कोड़ा हो गया है उस दिन शाम उसनी जेसे तै कर लिया था वह नागराजन के घर गया अब कोई कितना अपमांग सहे नागराजन के हाथ अजानक की कलवन लगा है बस यही ना वह क्या जाने टिकट कैसे जमा किये जाते है एक एक टिकट की किया कीमत होती है वह बला क्या समझे सोचता होगा टिकट जितना बड़ा होगा वहा उतना ही कीमती होगा या पेर सोथता होगा बड़े देश का टिकेट कीमती होगा वहा भला क्या समझे उसके पास जितने भी फालतू टिकेट है उन्हें तरका कर उससे अच्छी टिकेट जाड़ लेगा कितनो को तोस्ती यूँ ही उल्लू बनाया है कितनी चालबाजे करनी पड़ती है नागराजन भला किस खेट की मूली है राजपा नागराजन की घर पहुँच कर उपर गया चूंकि वह अकसर आया चाया करता था तो किसी ने नहीं टोका उपर पहुच कर वह नागराजन की मेज के पास पड़ी कुर्सी पर बैट गया उसने पाद नागराजन की बहन कामाक्षी उपर आई भाईया शेहर गए हैं अरे हाँ तुमने भाईया का अलबम देखा उसने पूछा राजपा कहा कहने में एकड़ी हो रही थी बहुत सुन्दर अलबम है ना सुना है स्कूल भर में किसी के पास इतना बड़ा अलबम नहीं तुमसे किस ने कहा बाईया ने वह कुड़ गया बड़े से क्या मतलब हुआ आकार में बड़ा हुआ तो अलबम बड़ा हो गया क्या उसकी चिल्चड़ाहत साफ थी कमाक्षी कुछ देटर पही रही फिर नीची चली गई राजपा मेस पर बेक्टी किताबों को टटोलने लगा अजानक उसका हाथ तरास के ताले से डखरा गया उसने ताले को खीच कर देखा बन था क्यों ना उसे खोल कर देख लिया जाए मेस पर उसने चाबी ढूण मिकाले सीड़ियों के पास जाकर उसने एक बार जाक कर देखा फिर जल्दी में दरास कोली अलबम उपर ही रखा हुआ था पहला प्रिष्ट खोला उस वाक्यों को उसने दोबारा पढ़ा उसका दिल तेजी से धड़तने लगा अलबम को जट से कमीज के नीचे के खोस लिया और दरास बंद कर दिया सीड़ियां उतर कर घर के और भागा घर जाकर सीधा पुस्तक के अलमारी के पास गया और बीचे के और अलबम चिपा दी उसने बाहर आकर जाका पूरा शरीर जैसे जलने लगा था गला सूख रहा था और चेहरा तम तमाने लगा था रात आट बजे अप्पू आया हाथ पाउ हिला कर उसने पूरी बात कह सुनाई सुना तमने नाकराजन का अलबम खो गया हम दोनों शेहर गए हुए थे लौट कर देखा तो अलबम का आया राजब पाद चुप रहा उसने अप्पू को किसी तरह टाला उसकी जाते ही उसने जट कमरे का दर्वाजा फेर लिया और अलमारी के पीछे से अलबम निकाल कर देखा उसे पेर चिपा दिया डर था कहीं कोई देखना ले रात में खाना नहीं खाया पेर जैसे भरा हुआ था सारा घर चिंदित हो गया उसका चहरा भयानप हो गया था जात उसने सोने की कोशिश की पर नीम नहीं आई अलबम सिरहाने तक्ये की नीचे रखकर सो गया सुभा अपू दुबारा आया राजपा तब भी बिस्दर पर बैठा था अपू ने सुभा नागराजन के घर होकर आया था कल तम उसके घर गए थे अपू ने पूछा राजपा के सांस जैसे उपर की उपर और नीचे की नीचे रह गए फिर से ने ला दिया पर जिस तरह चाहे सोच ले कामाक्षी ने कहा था कि हमारे जाने की बाद आरे तुम बहां आए थी अपू बोला राजपा को समझते दे नहीं लगी कि आप सब उस पर शक करने लगे है कल रात से नागराजिन लगातार रोई जा रहा है उसके पापा शायद पुलिस को खाबर दे अपू ने फिर कहा राजपा फिर भी चुप रहा उसके पापा डेसपी के दफतर में ही तो काम करते है बस वहप पलक जपकते और पुलिस की फोज हासित अपू जैसे आँख में घी डाल रहा था ये तो भला हुआ कि अपू का भाई उसे डूनता हुआ आ गया और अपू चलता बना राजपा की पापा दफतर चले गए थे बाहर का किवार बन था राजपा अभी तक बिस्तर पर बैठा हुआ आदा घंटा गुजर गया और वह उसी तरह पैठा रहा तभी बाहर की सांकल खटकी पुलिस राजपा बुदबुदाया भीधर सांकल लगी थी धरवजा खटकने की आवाज तेज हो गए राजपा ने तकी की नीचे से अलबम उठाया और उपर भागा अलमारी की पीछे चिपा दी नहीं पुलिस ने अगर तलाशी ली तो पकड़ा जाएगा अलबम को कमीज की नीचे चिपा कर वहाँ नीचे गया बाहर का दर्वाजा अब भी बज रहा था कौन है? अरे दर्वाजा क्यों नहीं खूलता? अम्मा भीधर से चलाएँ थोड़ी देर और हुई तो अम्मा खोदी उठकर चली आएँगी राजपा पिछवाड़े की ओर भागा जल्दी से बात्रों में गुश कर दर्वाजा बंद कर लिया अम्मा ने अंगीठी पर गरम पानी की देखची चड़ा रखी थी उसने अल्बम को अंगीठी में डाल दिया अल्बम जलने लगा कितने प्यारी टिकेट थे राजपा की आँखों में आसु आ गए तब ही अम्मा की आवाज आई जल्दी से आ तो नहा कर नागराजन तुझे ढूंटा हुआ आया है राजपा ने निकर उदार दी और गीला तॉलिया लपीट कर बाहर आ गया कपड़ी बदल कर वर्ह उपर गया नागराजन कुर्सी पर बैठा हुआ था उसने देखते ही बोला मेरा अल्बम खो गया है यार उसका चेहरा उत्रा हुआ था काफी रोकर आया था शाहे कहां रखा था तुमने राजपा ने पूछा शायद दराज में शेहर से लोटा तो गायब नागराजन की आपको में आसु आ गये राजपा से चेहरा बजाता है उसमें आखे पोच ली रोमत यार राजपा ने उसे कुछ कारा वहब वफक वफक कर रो दिया राजपा जहर से नीचे उतर गया एक मिनत में वहब उपर नागराजन की सामने था उसके हाथ में उसका अलबम था तो यह रहा मेला अलबम अब इसे तुम रख लो ऐसे क्यों देख रहे हो मजब नहीं कर रहा सच कहता हूँ इसे अब तुम रख लो बहला रहे हूँ यार नागराजन को जैसे यकीन नहीं आया नहीं आर सच मुझ तुम को दे रहा हूँ रख लो राजपपा भला अपना अलबम उसे दे दे कैसा चमतकार है नागराजन को अभी भी यकीन नहीं आ रहा था पर राजप्पा अपनी बात बार बार दोहरा रहा था उसका गला भराया ठीक है, मैं इसे रख लेता हूँ पर तुम क्या करोगे? मुझी नहीं चाहिए एक भी टिकेट नहीं चाहिए? नहीं पर तुम कैसे रहोगे बगेर टिकेट की? रोता क्यों है यार? ले, इस अल्बम को तो ही रख ले इतनी महनत की है तुने नाकराजन बोला नहीं, तुम रख लो लेकर चले जाओ जाओ, चले जाओ यहां से वह चीखा और पूट-पूट कर रो दिया नाकराजन की समझ में कुछ नहीं आया वह अल्बम लेकर नीचे उतर गया कमीज से आखे पोचता हुआ राजपा भी नीचे उतर आया दोनों साथ साथ दरवाजी तकाए बहुत बहुत धन्यवाद मैं घर चलो नाकराजन सीरियां उतरने लगा सुनो राजू, राजपा ने फुकारा नाकराजन ने उसे पलट कर दीखा अल्बम दे दो मैं आज राथ ही जी भर इसे देखना चाहता हूँ कल सुभा तुम्हें दी जाओंगा ठीक है नाकराजन ने उसे अल्बम लोटा दी और चला गया राजपा उपर आया उसने दर्वाजा बंद कर लिया और अल्बम को चाहती से लगा कर फूट फूट कर रूँ दिया सारांश तो बच्चों, आज हमने दीखा कर छो पॉब भार यूट